उस तक कागस कलमते, चितर, लेख हैं, खोजी विद्वान, डॉक्टर सतेंदर सिंग नूर, डॉक्टर सतेंदर सिंग नूर नू मैं सब तो पहला अपने अध्यापक देतो औरते मिली सी, ये 1973 दी गाले, जोद मैं में पंजाबी दी विद्यार्थन सी, ये दिली युनिवस् जेओ समां सी, ये ओ समां सी, जुद लॉक्टर हर पजill सिंग दिली युनिवस्टी पंजाबी विपाग दे सांं, तैना दे कहे बगार, पंजाबी डिपाट्मंट पता तक ने सी हिल साकता, उस फेले, डॉक्टर सिंदर सिंग नूर तो इलावा, डॉक्टर जग्बीर सिं मैडम महिंदर कॉर्गेल, डॉक्टर वंजारा बेदी, डॉक्टर स्वेंदर सिंगु पल्वी युनिवस्टी चैम में पंजाबी दियां क्लास सानु पढ़ांदे सानु डॉक्टर हर्पजन सिंग दे पढ़ांदे तरीके दी में जिन्नी वी तरीव करन काट रही उना दा लेक्चर सोन के हर इक स्टूडेंट नु यह लागदा सी के सब कुछ जो उना ने पढ़ाया समझ आ गया ते गल सौफी सदी सचवी सी इसे करके विद्यार्थी उना दी क्लास कदे मिस्नी सी कर दे किंग एडिपस ता पंजाब्भी चान वादवी उना नहीं कीता सी यो नानी ट्रेजडी चा सारी विद्यार्थी बहुत दिल्चस्पी राख दे सान जिनना फोकलोर ते उना नहीं लिखेया शाय दी कोई पंजाब्भी विद्वान एनना कुछ फोकलोर बारे लिख सके डॉक्टर स्विंदर सिंग उपल क्योंकि आप कहानी का रहन इसले फिक्शन पढ़ाँ दे सान इसे तरह डॉक्टर हर्बन सिंग चावला गुर्बाणी ती सिख हित्यास दे माहे रध्यापक सन डॉक्टर गुर्चरन सिंग अर्शी वियोस समें नमे नमे लेक्चरार बाण किया है सन डॉक्टर स्थेंदर सिंग नूर सानू क्रेटिसिजम पढ़ाँ दे सन डॉक्टर हर्बन सिंग तो पिच्छ हों जे कर कोई लेक्चरार विद्यार्थियं दा चहिता सी तो उसी डॉक्टर नूर इसे समें डॉक्टर आतम जीत जो के आज कल अमरीका जावस से हन सानू लिंग्विस्ट्री के पढ़ाँ दे सन डॉक्टर नूर उना देना चवी क्रेटिसिजम होते बहुत यांदर दे सन डॉक्टर हर्बजन सिंग दे नमी क्रेटिसिजम स्कूल दा सब तो वद सफल विद्यार्थी जो रहा है वह है डॉक्टर नूर जिनना नू एसे सब्जेक्ट दे मास्टर होन कारण पिछले साल साहत अकेडमी दे पुरस कारनल सनमानत वी कीता गया डॉक्टर नूर उसे समय तो क्रेटिसिजम ना लगा तार जुड़े हुए हन आज दा कोई भी ऐसा लेखक मैंनो दिखाई नी देंदा जिदे लिखत नू डॉक्टर स्तेंदर सिंग नूर ने ना पढ़या हुए ते पढ़न पेच्छो अपनी राय ना देती हुए जे मैं एक कहां के बहुत सारे जोके लेखक ऐसे करके लेखक मनने जान दे हान क्योंके डॉक्टर नूर ने उना दिया लिखतानों पढ़या गुड़या ते उना उते अपनी बहुत मुली टिपणी भी कीती है उनने ना सिरफ दिली दे पारदे हो शेरंच वस्ते लेखकां दिया। लिखती कирतां दा मुल्ल पाया सोगव देशां च वस्ते लेखकां लेखकां वी डॉक्टर नूर दी दृष्टी दी तांग चरिया। जेकर किसे दी नमी लिखी पुस्तक नू डॉक्टर नूर दी नजरे इनायत मिल गई, तो दी महत्ता पहला नालो दस गुणा वक्ता जरूर होगी समझी जान्दी रही है। किसे भी पुस्तक नू पढ़न पेचों, वो अपनी उच्ची सुची राय लिखंच वीटे लनी करदे। पूर्ण माशी दाच्चानद वेख लेया हुए। वो आप अपनी मुऊं केंदे मैं आप सुने हैं। जे मेरे लिखे नाल कोई नमा लेखक पाठ कांचे चर्चत होंदा है तो मैंनो इस नाल खुशी महसूस होंदी है। इसे लिए उपढ़दे भी बहुत हान थे लिखदे भी बहुत हान थे लिखदे भी बहुत हान। पतानी क्रिटिसिजम लिखदे लिखदे कदों कभीतावल मुड़ पए। उन्होंना थे पाठक दो चित्ती च पह गई कि डॉक्टर स्तेंदर सिंग नूर अंदर बैठा लेखक कभी वड़ है जा फिर क्रिटिक। कई पाठक उन्हों क्रिटिक पहला मान देया थे कभी पिच्छों पर कईया दा कहना है। अज कल उन्होंना दे अंदर ला कभी क्रिटिक नलो उच्चे का दिदा है पर पिछे जे उन्हों क्रिटिसिजम दी उस्तक लई साइथ अकेडमी दा सन्मान मिलिया तेगल साफ हो गई कि उन्हा अंदर ला कलमकार क्रिटिसिजम दा महर है। उन्च डॉक्टर नूर ने जिना काम पंजाबी साहित नू एक सेद देन ले किता है उकाबले तारीफ इसे लिए है कि पंजाबी साहित उन्हा वरगा सूजवान साहित समिख्याकार होर कोई का टी नजर आँद है। इसे करके आसपास दे सारे साहितिक महाल विचले नमे पन तो जानू होना जरूरी होंद है। पच्चमी साहित समिख्या उन्हादी हमेशा एक कसवट्टी रही है पंजाबी साहित नू विचारन लही है। इसे करके बहुते लेखक पुस्तक छपदेयां साथ डॉक्टर नूर दी उचीते डूंगी द्रिष्टी वल विखन लगदेयां। वा लगदेयां डॉक्टर नूर किसे वी कृत दे दोशावल कट वद्धी त्यान देयां जो सही भी है। उना दी कलम हमेशा नमें लेखका नूत शाहिद कर दी रही है। इसे करके बहुते लेखकता बनाई डॉक्टर नूर दी कलम दे हन। जिवें पापा पृतम सिंग जेकर किसे नमें बंदे दी पुस्तक छाप देन दे सी। तो लेखकां दी लेश्टर चा जानदा सी। ते डॉक्टर नूर एक सुगड सी आने सी मिख्या कारी नहीं। बालके वो एक बहुत सुल्जे हुए पर बंदक वी हन। साहित समागमा वेचोना दी ऐसे विशेषता। ते सूज बूझ नूँ दिल्ली दे तकरीबन सारी लेखक ते होर कलाकार पली पांध जानदे हैं। दिल्ली दे जिसवी साहित समागम चो डॉक्टर नूर हाजर हुन दे हैं। उस समागम दी सफलता हुते किसे नू रत्ती पार भी शक नहीं रहनदा। पर डॉक्टर नूर इक है ते साहित समागम हर रोज अज कल किते न किते हुन दे ही रहन दे हैं। जे मैं कहां के नाशते समें डॉक्टर नूर दिली चुन दे हैं। लंच समें जलंदर दिखाई दन दे हैं। डिनर समें अमरिसार युनिवस्टी ता मेरे इसका थन्दी पुष्टी तुस्सी आप ही पली पांती कर सकते हुँ। हर साहितिक मांच यही चौन दा है के साधे इते डॉक्टर नूर साब दी प्रेजेंस जरूरी है। खास करके पट्याली विचली पंजाबी उनिवस्टी, चंडीगाडी उनिवस्टी ते दिली उनिवस्टी दा कोई वी साहितिक सम्मेलन उदो तक संपूरन नहीं समझे आ जन्दा जदों तक नूर साब नहीं पहुंच दे। इन नहीं नहीं। अजकल ता जई कोई सरकारी जाँ गैर सरकारी संस्थावी काटी होएगी। जे दिव मेंबर ना होन। इहीं कारण है कि उना दे पैरांच हमेशा जुत्ती पई रेंदी है। ओ गए ते ओ गए। अजकल पाकिस्तान वाले वी अपना कोई साहित समागम उ इस गल्च किदरे वी दो रावा नहीं हान के नूर साव ने पंजाबी साहित नू तनो मनों अपनी कलम नाल जो बहुं मुली देन देती हो दा कोई सानी नहीं। उना दी सक्त कालणा करके आज दोहां पंजाबान दा पंजाबी साहित विद्वानाली बहुत महत्ता रखदा इते साड़े देश्ट पंजाबी पाकिस्तानी साहित नू बहुत महत्ता दिती जान दी है। खास करके युनिवस्टियांच पाकिस्तानी पंजाबी कहानी शायद एननी पाकिस्तान च न पड़ी जान दी हुए। जिनी के इदर ले पंजाब च पड़ी जान दी है। खास क जनाफ फकर्ज जमान इस कारजली सतकार योग हन। जनाफ फकर्ज जमान इस कारजली सतकार योग हन।